हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का Crazy GkTrick के Daily Current Affairs की सीरीज में स्वागत है। तो आइए शुरू करते हैं आज के सेशन को। आज के सेशन में हम 27 अगस्त के सभी Current Affairs को यहां पर डिटेल में डिस्कस करेंगे। एक एक क्वेश्चन को ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि Daily Current Affairs में जितने भी क्वेश्चन हम डिस्कस करते हैं सभी एग्जाम्स में क्वेश्चन हमें वहीं से देखने को मिलते हैं। ओके, वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। पसंद आए तो लाइक और शेयर कर दीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन देखिएगा, आज के Current Affairs का इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनिए। 26 अगस्त को होम मिनिस्ट्री ने केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख में कितने नए जिले बनाने की घोषणा की? तो होम मिनिस्ट्री ने हाल ही में केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख में 5 नए जिले बनाने की अनाउंसमेंट की है। आंसर सी हो जाएगा। लद्दाख में पहले से ही 2 जिले हैं, अब 5 नए जिले बनाए जाएंगे। कौन कौन से? तो देखिए, द्रास, नुब्रा, शाम, जास्कर और एक आप इधर देखेंगे तो चांगथांग। तो द्रास, नुब्रा, शाम, जास्कर और चांगथांग को मिलाकर 5 नए जिले फॉर्म होंगे लद्दाख यूनियन टेरिटरी में। पहले से ही लद्दाख में लेह और कारगिल ये 2 जिले हैं, अब 5 नए बनेंगे तो टोटल जिले कितने हो जाएंगे लद्दाख में? 7। ठीक है, 5 नए जिले बनेंगे। सेंट्रल होम मिनिस्ट्री ने हाल ही में अनाउंस किया है। 7 जिले हो जाएंगे। लद्दाख की कैजुअली अगर हम बात करते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि 5 अगस्त 2019 को जम्मू कश्मीर राज्य को 2 यूनियन टेरिटरीज में बांटा गया था। इकतीस अक्टूबर 2019 को ऑफिशियली लद्दाख को यूनियन टेरिटरी बनाया गया। ठीक है, क्षेत्रफल के हिसाब से सबसे बड़ी यूनियन टेरिटरी है लद्दाख, जिसकी कैपिटल है लेह। आर्टिकल 370 के समाप्त होने के बाद, यूनियन टेरिटरी बनने के बाद होम मिनिस्ट्री के हाथ में सीधा इसका नियंत्रण है। सारे डिसीजन लद्दाख पर होम मिनिस्ट्री लेती है, क्योंकि यह यूनियन टेरिटरी भी है। कंफर्म। तो लद्दाख में 5 नए जिले अनाउंस किए गए, 2 पहले से थे, तो अब लद्दाख में टोटल कितने जिले हो जाएंगे? 7। सेकंड क्वेश्चन देखिए, हाल ही में केंद्र शासित सॉरी हाल ही में केंद्र सरकार ने बायो मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ावा देने के लिए किस नीति को मंजूरी प्रदान की? तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने बायो मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ावा देने के लिए Bio E-3 Policy को अनाउंस किया है। किसको? Bio E-3 Policy को। देखिए यहां पर बायो मैन्युफैक्चरिंग के बारे में आपको पहले समझना पड़ेगा कि ये क्या है, फिर हम पॉलिसी की बात करेंगे। देखिए बायो मैन्युफैक्चरिंग का अगर हम इजी वे में मतलब समझे तो जीवित जीवों का या चीजों का उपयोग करके ह्यूमन के लिए जितनी भी आवश्यक चीजें हैं उनका निर्माण करना, फॉर एग्जांपल मेडिसिन, वैक्सीन या फिर अदर प्रोडक्ट जो कि हमारे काम आ सकते हैं, है ना। अब जीवित जो चीजें हैं उनमें क्या जिनका यूज किया जाएगा, तो बैक्टीरिया, यीस्ट, सेल जो कोशिकाएं होती है उनका यूज किया जा सकता है, बैक्टीरियाज का यूज किया जा सकता है। तो इनका उपयोग करके एक विशेष प्रक्रिया के माध्यम से ऐसे उत्पाद बनाना, ऐसे प्रोडक्ट बनाना जो कि हमारे लिए आवश्यक है। मेडिसिन, वैक्सीन बहुत ही सिंपल एग्जांपल है इसका। इसके अलावा बायोफ्यूल का निर्माण किया जा सकता है, अदर बायोलॉजिकल प्रोडक्ट बनाए जा सकते हैं। तो इसीलिए यूनियन कैबिनेट ने बायो मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ावा देने के लिए Bio E-3 Policy को हाल ही में मंजूरी प्रदान की है। अब Bio E-3 Policy में अगर हम ई थ्री को डिटेल में समझे कि ई थ्री क्या है, तो देखिए ई थ्री का मतलब है इकोनॉमी, इन्वायरमेंट और बायोटेक्नोलॉजी फॉर एम्प्लॉयमेंट। इसे शॉर्ट में नाम दिया गया है ई थ्री और पूरी जो पॉलिसी को नाम दिया गया Bio E-3 Policy. ठीक है, तो बायो मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ावा देने के लिए सेंट्रल ने Bio E-3 Policy को हाल ही में अनाउंस किया है, मंजूरी प्रदान की है। दोनों ही सेंट्रल गवर्नमेंट की एक घोषणा से संबंधित है, दोनों ही क्वेश्चन हमारे। आगे बढ़ने से पहले आज का Offer of the Day मैं आपको बता देता हूं। तो आ, काफी स्टूडेंट की डिमांड आ रही थी कि सर Current Affairs MCQs का जो आपका ऑफर है उसको रिवाइज कीजिए। तो आप सभी के लिए Current Affairs MCQs 1000 प्लस आपको यहां पर करंट अफेयर देखने को मिलेंगे। देखिए हमने एक पैटर्न नोटिस किया है हर एग्जाम में कि डेढ़ से दो साल का करंट अफेयर पूछा जाता है, तो इसीलिए यहां पर जो आपको 1000 प्लस एमसीक्यूज देखने को मिलेंगे करंट अफेयर के, वो आपको 2023 और 2024 दोनों ही ईयर से देखने को मिलने वाले हैं। काफी नॉमिनल चार्जेस है, आप यहां पर स्क्रीन पर देख सकते हैं। नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, आप इजीली वहां पर क्लिक करके इस Offer of the Day को अवेल कर सकते हैं। Current Affairs MCQs को आप यहां पर ज्वाइन कर सकते हैं। नॉर्मली आपको Root Application और Crazy GkTrick application पर भी ये ऑफर अवेलेबल है, वहां से भी आप application पर जाकर परचेस कर सकते हैं, अवेल कर सकते हैं और अपनी परफॉर्मेंस को आप चेक कर सकते हैं, क्योंकि करंट अफेयर तो मैं रोज आपको पढ़ाता ही हूं। आगे आइए, केंद्र सरकार ने केंद्रीय सरकारी कर्मचारियों के लिए कौन सी पेंशन योजना शुरू की है? तो केंद्र सरकार ने केंद्रीय सरकारी कर्मचारियों के लिए Unified Pension Scheme शुरू की है। Unified Pension Scheme, ठीक है। अभी तक न्यू पेंशन स्कीम लागू थी। पहले देखिए ओल्ड पें-, ओल्ड पेंशन स्कीम थी, उसके स्थान पर न्यू पेंशन स्कीम आई और अब न्यू पेंशन स्कीम के स्थान पर सेंट्रल गवर्नमेंट ने Unified Pension Scheme को लॉन्च किया है। केंद्रीय जो कर्मचारी है उनके लिए यह पेंशन स्कीम है और इसे देश में लागू किया जाएगा 1 अप्रैल 2025 को। ठीक है, इस स्कीम का लाभ 23 लाख जो केंद्रीय कर्मचारी है, सेंट्रल गवर्नमेंट के जो एम्प्लॉइज है, उनको दिया जाने वाला है। कितने? 23 लाख।
क्या-क्या इस स्कीम में बातें कही गई है, क्या-क्या स्कीम में प्रावधान है एम्प्लॉइज के लिए, अगर हम इनकी बात करें तो स्कीम के तहत सरकार गवर्नमेंट एम्प्लॉइज को निश्चित पेंशन प्रदान करने वाली है और इस पेंशन स्कीम का फायदा उठाने के लिए एम्प्लॉय को कम से कम 25 साल तक सेंट्रल गवर्नमेंट में अपनी सेवाएं देनी पड़ेगी। इसके अलावा प्लान के तहत एम्प्लॉय जो एम्प्लॉय है उनके 12 मंथ की जो एवरेज बेसिक सैलरी है उनका 50% शेयर रिटायरमेंट के बाद आजीवन उन्हें दिया जाएगा। इसके अलावा फैमिली पेंशन की बात करें तो अगर किसी भी एम्प्लॉय की मृत्यु हो जाती है तो उसकी फैमिली में से किसी भी एलिजिबल मेंबर को एम्प्लॉयज पेंशन का 60% शेयर दिया जाएगा। अगर कोई कर्मचारी सिर्फ 10 साल या उससे अधिक तक सर्विस में है तो उसे कम से कम पेंशन का 10,000 रुपीज हर मंथ प्रदान किया जाएगा। तो ये कुछ बातें कही गई है सेंट्रल की नई Unified Pension Scheme के तहत, जो कि स्पेशली सेंट्रल गवर्नमेंट के जो एम्प्लॉयज है उनके लिए सेंट्रल गवर्नमेंट ने अनाउंस की है। कब लागू होगी, कब से लागू होगी? 1 अप्रैल 2025 से इसे देश में लागू किया जाएगा। Book the scientist entrepreneur empowering millions of women किसके द्वारा लिखी गई है? तो the scientist entrepreneur empowering millions of women इस बुक को लिखा है कल्पना शंकर ने। कल्पना शंकर, ठीक है, इनकी इस बुक का विमोचन किया है सौम्या स्वामीनाथन ने। डॉक्टर सौम्या स्वामीनाथन ने हाल ही में इस बुक को लॉन्च किया। लिखी गई है कल्पना शंकर के द्वारा। देखिए कल्पना शंकर की बात करें तो एक सोशल एंटरप्रेन्योर है और इसके अलावा विमेन एम्पावरमेंट के लिए ये लगातार काम करती रही है देश में। इनके द्वारा अब ये, ये जो बुक लिखी गई है आपको नाम से समझ में आ जाएगा किसकी बात कर रही होगी। The scientist entrepreneur empowering millions of women. Science के क्षेत्र में, एंटरप्रेन्योर के क्षेत्र में महिलाओं को कैसे बढ़ावा दिया जा सकता है, महिलाओं की भागीदारी कैसे बढ़ाई जाए, क्या उनके लिए स्कीम्स लानी चाहिए, क्या प्रावधान किए जाने चाहिए और इसका महिलाओं के जीवन पर क्या इफेक्ट पड़ेगा, सोसाइटी पर क्या इफेक्ट पड़ेगा, इन सभी बातों के बारे में कल्पना शंकर ने अपनी इस बुक में बताया। The scientist entrepreneur empowering millions of women किसके द्वारा लिखित बुक है? कल्पना शंकर के द्वारा। ठीक है, बुक में किसका उल्लेख है यह भी मैंने आपको बता दिया। आगे बढ़ेंगे। निम्नलिखित में से किसे आईटीबीपी का अतिरिक्त महानिदेशक नियुक्त किया गया? आईटीबीपी नाम सुना होगा, तिब्बती क्षेत्र में सुरक्षा के काम करने के लिए जिम्मेदार है आईटीबीपी।
देश की रक्षा करने वाली है। संजीव रैना वर्तमान में आईटीबीपी के एडिशनल डायरेक्टर जनरल नियुक्त किए गए। कौन? संजीव रैना। ठीक है, तो संजीव रैना को Indian Tibetan border police ITBP का एडिशनल डायरेक्टर जनरल हाल ही में नियुक्त किया गया। ये 1987 बैच के सीनियर ऑफिसर हैं। वर्तमान में आज जो सेंट्रल हेडक्वार्टर है भोपाल में, वहां पर इंस्पेक्टर जनरल के रूप में कार्य कर रहे थे। अब इन्हें एडिशनल डायरेक्टर जनरल बनाया गया है आईटीबीपी में, संजीव रैना को। यहां पर कैजुअली आईटीबीपी की अगर हम बात करें तो देखिए, सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्स, एक सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्स है आईटीबीपी, जो कि सीमा रक्षक बल के रूप में काम करता है नेपाल और चाइना बॉर्डर पर। 1962 में आईटीबीपी की स्थापना की गई थी और अब इसके एडिशनल डायरेक्टर जनरल को नियुक्त किए गए संजीव रैना। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री सलीम अल होस का निधन हो गया? तो सलीम अल होस की बात करते हैं तो ये लेबनान के फॉर्मर पीएम रह चुके हैं जिनका हाल ही में निधन हो गया। लेबनान के फॉर्मर पीएम कौन? सलीम अल होस। 94 वर्ष की आयु में हाल ही में इनका निधन हो गया है, काफी एज हो गई थी तो अब इनका निधन हो गया। चार बार लेबनान के पीएम के रूप में काम कर चुके हैं, चार बार। इसके अलावा 1988 से 1989 तक लेबनान के एक्टिंग प्रेसिडेंट के रूप में भी इन्होंने काम किया है। सलीम अल होस लेबनान के पूर्व पीएम जिनका हाल ही में निधन हो गया। एक और निधन की हम यहां पर बात कर लेते हैं जो कि हमें पता होना चाहिए। महाराष्ट्र के नांदेड़ से लोकसभा की सीट से कांग्रेस एमपी है वसंतराव चौहान, इनका भी हाल ही में निधन हो गया। ठीक है, तो दोनों को याद रखिएगा। पावेल वेलेरिविच ड्यूरोव किस मैसेंजर ऐप कंपनी के संस्थापक और सीईओ हैं? तो पावेल ड्यूरोव की बात करें तो ये संस्थापक और सीईओ हैं टेलीग्राम के। काफी यूज करते हैं ना हम टेलीग्राम, तो इसके संस्थापक और सीईओ है कौन? पावेल ड्यूरोव। अब आपके दिमाग में आएगा हम अभी डिस्कस क्यों कर रहे हैं इनको, तो फ्रांस की पुलिस ने इनको गिरफ्तार कर लिया भाई। फ्रांस में जब ये यात्रा पर थे तो फ्रांस पुलिस ने मैसेजिंग ऐप टेलीग्राम के फाउंडर और सीईओ पावेल वेलेरीविच ड्यूरोव को गिरफ्तार कर लिया। मैं पावेल ड्यूरोव बोलूंगा, समझ लेना, पूरा नाम आप पढ़ लेना, ठीक है। क्यों? जो फ्रेंच अथॉरिटी है, जो पुलिस है, जो वहां के ऑर्गेनाइजेशन है, संस्था है, उनका आरोप है कि भैया टेलीग्राम, जो टेलीग्राम एप्लीकेशन है इनकी, जो टेलीग्राम है उस पर इलीगल एक्टिविटीज को रोकने के लिए काम नहीं कर रहे, जांच नहीं कर पा रहे। फॉर एग्जाम्पल एक तो फेक न्यूज है ना, और किसी प्रकार की आतंकवादी गतिविधियों से रिलेटेड कोई भी वीडियो या पोस्ट है, है ना, इसके अलावा साइबर अटैक से रिलेटेड कुछ भी अगर पोस्ट या फिर कोई भी मैसेज है, कोई भी फोटोज है, तो उनको रोकने के लिए जांच ही नहीं कर पा रहे। क्या होता है, नॉर्मली हम कुछ भी पोस्ट करते हैं यूट्यूब पे वगैरह कहीं भी, तो वो चेक करता है, पूरा जांच करता है, पर इन पे आरोप है कि ये टेलीग्राम पे कुछ भी आ रहा है और ये चेक ही नहीं करते, मतलब जांच करने का इनका मॉड्यूल जो है ना वो सही नहीं। तो इसीलिए इस एलिगेशन के कारण फ्रांस की जो गवर्नमेंट है, पुलिस जो वहां की है, उन्होंने पावेल ड्यूरोव को गिरफ्तार कर लिया। ठीक है, संस्थापक और सीईओ है किसके? टेलीग्राम के। 2013 में इन्होंने टेलीग्राम की शुरुआत की थी, पावेल ड्यूरोव। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने विज्ञान धारा स्कीम के लिए वित्त वर्ष 2021-22 से लेकर 2025-26 तक कितना बजट प्रस्तावित किया? तो सेंट्रल जो कैबिनेट है उसने विज्ञान धारा योजना के लिए 2021-22 से लेकर 2025-26 तक के लिए ऑलमोस्ट दस हजार पांच सौ उनासी करोड़ रुपए का बजट प्रस्तावित किया। ठीक है, देखिए तीन छोटी छोटी छात्र योजनाओं को मिलकर एक नई योजना बनाई गई है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। ठीक है, union cabinet department of science and technology ने छात्रों की तीन छोटी छोटी योजनाओं को मिलाकर विज्ञान धारा योजना शुरू की है। उद्देश्य क्या है, मेजर कंपोनेंट्स क्या है इस स्कीम के? तो देखिए, science and technology institutional and human capacity building करना, रिसर्च एंड डेवलपमेंट को बढ़ावा देना, और इसके अलावा इनोवेशन और टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट को बढ़ावा देना विज्ञान धारा योजना के मुख्य उद्देश्य है वर्तमान में। यूनियन कैबिनेट ने इसके लिए दस हजार पांच सौ उनासी करोड़ रुपए के बजट को अलॉट करने का प्रस्ताव रखा है फाइनेंशियल ईयर 2021-22 से लेकर 2025-26 तक। स्कीम के उद्देश्य की बात करें तो पूरे देश में science and technology and innovation ecosystem को मजबूत करना, ठीक है, विज्ञान धारा योजना का मुख्य उद्देश्य है। कितना बजट आवंटित किया गया? दस हजार पांच सौ उनासी करोड़ रुपए। ठीक है, आगे बढ़ेंगे। एशियाई सर्फिंग चैंपियनशिप 2024 की टीम इवेंट में भारत ने कौन सा मेडल जीता है? तो एशियाई सर्फिंग चैंपियनशिप 2024 मालदीव में इसका आयोजन किया गया था। इसमें टीम इवेंट में भारत ने सिल्वर मेडल अपने नाम किया है। भारत की जो सर्फिंग टीम है उसने सिल्वर मेडल जीता है। ठीक है, जैसा कि अभी मैंने आपको बताया, एशियन सर्फिंग चैंपियनशिप 2024 का आयोजन कहां किया गया? मालदीव में। भारत की जो वहां पर जो टीम स्पर्धा इवेंट है जिसे मारूहाबा कप के नाम से भी जाना जाता है, इसमें इंडियन सर्फिंग टीम ने सिल्वर मेडल अपने नाम किया। गोल्ड और ब्रॉन्ज किसने जीता? तो इस प्रतियोगिता का गोल्ड जीता है जापान ने और ब्रॉन्ज जीता है चाइना ने और सिल्वर जीता है इंडिया ने। और इस मेडल के साथ ही भारत ने पहली बार एशियन गेम्स जो कि जापान के नगोया में आयोजित किए जाएंगे 2026 में, इसमें अब इंडियन मेंस और विमेन सर्फिंग टीम दोनों ही पार्टिसिपेट करने वाली है। ठीक है, जापान के आइची नगोया में आयोजित किया जाएगा एशियन गेम्स 2026 में। इसमें हमारी दोनों मेंस और विमेन सर्फिंग टीम अब भाग लेगी। विमेन सर्फिंग टीम में एक बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाले खिलाड़ी हैं किशोर कुमार, तमिलनाडु से बिलोंग करते हैं भाई। अंडर 18 एशियन सर्फिंग चैंपियनशिप के सेमीफाइनल में पहुंचने वाले पहले भारतीय बने हैं। ठीक है, तो आयोजन कहां हुआ था एशियन सर्फिंग चैंपियनशिप 2024 का? तो इसका आयोजन किया गया था मालदीव में। ठीक है, भारत की जो टीम है उसने टीम इवेंट में सर्फिंग टीम ने सिल्वर मेडल अपने नाम किया है। इसके बाद लास्ट क्वेश्चन, किस राज्य सरकार ने सुभद्रा योजना शुरू करने की घोषणा की? सुभद्रा योजना को अनाउंस किया है ओडिशा गवर्नमेंट ने। महिलाओं की आर्थिक स्थिति में सुधार करने के लिए उन्हें पर्टिकुलर एक आर्थिक सहायता राज्य सरकार के द्वारा दी जाएगी सुभद्रा योजना के तहत। देखिए इसको इजी वे में भी याद कर सकते हो। सुभद्रा, बलराम और जगन्नाथ जी की रथ यात्रा कहाँ निकलती है? ओडिशा में। तो सुभद्रा जी के नाम पर सुभद्रा योजना, योजना भी कहाँ शुरू हुई है? ओडिशा में, है ना। ठीक है, देखो ओडिशा स्टेट गवर्नमेंट ने विमेन एम्पावरमेंट के लिए सुभद्रा स्कीम की घोषणा की है। इस प्लान के तहत 21 से लेकर 60 साल की राज्य की जो लगभग 1 करोड़ से अधिक महिलाएं हैं उनको हर साल 10,000 रुपए दिए जाएंगे, हर साल। अब ये 10,000 रुपए दो किश्तों में महिलाओं को देंगे, 21 से 60 साल की राज्य की। कौन से दो इवेंट पर? दो इवेंट, एक तो हो गया रक्षाबंधन और एक इंटरनेशनल विमेन डे। ठीक है, आज 8 मार्च को आता है इंटरनेशनल विमेन डे, तो इंटरनेशनल विमेन डे और सेकेंडली रक्षाबंधन पर पांच पांच हजार रुपए की दो किश्तें दी जाएगी महिलाओं को। यह है सुभद्रा स्कीम ओडिशा राज्य में, महिलाओं को आर्थिक रूप से सशक्त बनाना इसका मुख्य उद्देश्य है, है ना। ओडिशा का थोड़ा सा हम डिटेलिंग देख लेते हैं। देखिए पहले तो पड़ोसी राज्यों की बात करें ओडिशा की, तो एक तो हमको छत्तीसगढ़ यहाँ पर टच होता हुआ दिखता है। इसके अलावा ओडिशा से टच होने वाले राज्यों की बात करें तो दक्षिण में आंध्र प्रदेश, झारखंड और वेस्ट बंगाल, ये टच होते हैं किससे? ओडिशा से। इसके अलावा अगर हम देखें तो तेलंगाना भी आई थिंक टच होता है यहां पर, पर मैप में हमको दिखाई नहीं दे रहा है। एक बार तेलंगाना को एक बार कंफर्म कर लेना यहां पर, ठीक है। पूर्ण राज्य का दर्जा की बात करें तो 1 अप्रैल 1936 में पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया था ओडिशा को, आजादी के पहले ही, ठीक है ना। तो पूर्ण राज्य का दर्जा 1 अप्रैल 1936 में दिया गया था। कैपिटल है भुवनेश्वर ओडिशा की वर्तमान में। लेजिस्लेचर कैसी है? एक सदनी हमें विधानमंडल देखने को मिलता है ओडिशा में। यहां पर 10 हमें देखने को मिलती है राज्यसभा की सीटें और 21 देखने को मिलती है लोकसभा की सीटें। कहां पर? ओडिशा राज्य में। इसके अलावा यहां के अगर हम गवर्नर की बात करें तो रघुवर दास ओडिशा के गवर्नर है और सीएम है मोहन चरण माझी ओडिशा के, ठीक है। गवर्नर हो गए रघुवर दास और सीएम हो गए कौन? मोहन चरण माझी। इसके बाद ओडिशा के अगर हम नेशनल पार्क की बात करें तो दो हमें स्पेशली याद रखने चाहिए ओडिशा के। एक है सिंपलीफाल नेशनल पार्क और एक है भीतरकनिका नेशनल पार्क। सिंपलीपाल या सिमलीपाल के नाम से जाना जाता है और एक भीतरकनिका नेशनल पार्क। दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, बहुत ही ज्यादा पूछे जाते हैं ओडिशा राज्य से। आप सेंचुरी छोड़ सकते हो, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आप छोड़ सकते हो, पर आप दो नेशनल पार्क याद रखिएगा। ट्राइब्स ओडिशा की तो कोंध, सोरस, बोंडा, भूमिया, कोया और ओराव, ये सभी ओडिशा की जनजातियां हैं, वहां की मूल निवासी। एक फेस्टिवल की, मेजर फेस्टिवल की बात करें तो सबसे इंपॉर्टेंट तो हो जाता है रथ यात्रा। भगवान जगन्नाथ की रथ यात्रा निकाली जाती है हर साल। कलिंग उत्सव की बात करें तो राजकीय त्योहार, राजकीय त्योहार की बात करें तो कलिंग उत्सव यहाँ का राजकीय त्योहार है। कलिंग वर्तमान ओडिशा का क्षेत्र है ना, जिससे कभी अशोक का भी कलिंग युद्ध हुआ था, तो कलिंग उत्सव मनाया जाता है ओडिशा में, यहाँ का राजकीय त्योहार है। इसके अलावा चंदन यात्रा की बात करें तो यह ओडिशा का सबसे लंबा त्योहार है जो कि पूरी जगन्नाथ टेम्पल में मनाया जाता है, चंदन यात्रा। तो रथ यात्रा, जगन्नाथ रथ यात्रा हमने बहुत सुनी है, वहां से तो क्वेश्चन आता ही है। चंदन यात्रा से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कहां पर आयोजित की, ज, की जाती है, तो यह भी ओडिशा के पूरी जगन्नाथ टेम्पल में ही आयोजित की जाती है। और इसके अलावा कोणार्क सूर्य मंदिर, यह भी भारत के ओडिशा राज्य में ही देखने को मिलता है, कोणार्क सूर्य मंदिर, ठीक है। भारत के ओडिशा में सूर्य मंदिर काफी फेमस है। ओके, तो यहां पर हमने 27 अगस्त के सभी करंट अफेयर को डिटेल में डिस्कस किया। सुभद्रा स्कीम से हमारा क्वेश्चन था, ओडिशा राज्य की स्कीम है, इसे भी याद करिएगा। अब हम बात कर लेते हैं लास्ट डे के करंट अफेयर के रिवीजन की, जो हमने लास्ट सेशन में डिटेल में डिस्कस किए थे। सबसे पहला क्रिकेटर शिखर शिखर धवन ने संन्यास की घोषणा की, इन्हें किस वर्ष अर्जुन पुरस्कार प्रदान किया गया था? तो शिखर धवन को अर्जुन पुरस्कार दिया गया 2021 में, है ना। इसके बाद भारत का पहला रीयूजेबल हाइब्रिड रॉकेट र्यूमी वन कहां से लॉन्च किया गया? तो चेन्नई से लॉन्च किया गया था। चर्चा में रही पीएम जनजाति आदिवासी न्याय महाअभियान कब लॉन्च की गई थी? तो सेंट्रल ने इसे लॉन्च किया था 15 नवंबर 2023 को। राजनीतिक पार्टी तमिझागा वेत्री कझगम का संबंध किस राज्य से? विजय थलपति, है ना, तमिलनाडु की पार्टी है ये। निम्न में से किसके द्वारा राष्ट्रीय चिकित्सा रजिस्टर पोर्टल लॉन्च किया गया? तो इसे लॉन्च किया है जेपी नड्डा ने। आगे अंडर 17 विश्व कुश्ती चैंपियनशिप की महिला स्पर्धा का खिताब किस देश ने जीता? तो ये जीता है इंडिया ने। आंसर सी। भारत ने किस देश के साथ एंटी सबमरीन वॉरफेयर सोनोबुओस खरीदने के लिए समझौता किया है? तो भारत ने एंटी सबमरीन वॉरफेयर सोनोबुओस खरीदने के लिए समझौता किया है किस देश के साथ? तो यह है अमेरिका। सी। किस अधिनियम के माध्यम से फसाई ने दूध उत्पादों से ए वन ए टू दावों को हटाने का निर्देश दिया? तो यह है food safety and standard act 2006 के तहत। आंसर ए। अगस्त 2024 में भारत ने किस देश को भीष्म क्यूब सौंपा है? तो अगस्त 2024 में हमने भीष्म क्यूब सौंपा है यूक्रेन को। लास्ट क्वेश्चन क्या था हमारा कल के करंट अफेयर का? किस देश में राइट टू डिस्कनेक्ट कानून पेश किया गया? राइट टू डिस्कनेक्ट, काफी कमेंट भी आए इसके लिए कि सर हमारे देश में भी होना चाहिए। तो ये ऑस्ट्रेलिया ने हाल ही में इस कानून को पेश किया है, ऑस्ट्रेलिया का कानून है। ओके, अब क्वेश्चन ऑफ द डे के आंसर ले लेते हैं लास्ट डे के सेशन के, ध्यान से देखिएगा। लुसाने डायमंड लीग में नीरज चोपड़ा ने 2024 में नीरज चोपड़ा ने कितने मीटर का भाला फेंककर सिल्वर मेडल अपने नाम किया? तो इन्होंने 89.49 मीटर का भाला फेंककर यह सिल्वर मेडल अपने नाम किया है, 89.49 मीटर। डंबूर बांध किस राज्य में स्थित है? तो यह हमको देखने को मिलेगा डैम किस राज्य में? आ, त्रिपुरा राज्य में, हमने इसको पढ़ा भी था। The Indian film festival of Melbourne 2024 में बेस्ट फिल्म ट्वेल्थ फेल का अवार्ड दिया गया है ना। ठीक है, अब आज के लिए क्वेश्चन ऑफ द डे देख लीजिए। निकोलस मादुरो को किस अफ्रीकी देश आ, किस दक्षिण अमेरिकी देश, सॉरी, किस दक्षिण अमेरिकी देश का राष्ट्रपति चुना गया? कौन? Nicolas Maduro. केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल सीआरपीएफ की स्थापना कब की गई और बिमस्टेक का हेडक्वार्टर कहां स्थित है? एक और बार रिपीट करता हूं, निकोलस मादुरो को या मादुरो को किस दक्षिण अमेरिकी देश का राष्ट्रपति नियुक्त किया गया?
सीआरपीएफ की स्थापना कब की गई थी और बिम्स्टेक का हेडक्वार्टर कहां पर है? तीनों ही क्वेश्चन के आंसर कमेंट में बताइएगा। सेशन पसंद आया हो तो लाइक और शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मुलाकात करेंगे नेक्स्ट डे के करंट अफेयर में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। जय हिंद, जय भारत।